Hello friends, welcome back to my YouTube channel SB classes. SB classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज जो हम RUHS BSc nursing की councelling को लेकर के उसकी cutt off और उसकी जो आपकी councelling की जो डेट है वो आगे बढ़ेगी या नहीं, उसको लेकर के अभी हम बात करने वाले हैं। तो आपकी councelling की जो डेट है वह भी आज आपकी लास्ट डेट है। जिन स्टूडेंट में अभी तक councelling नहीं की है वो councelling करवा सकते हैं। आज शाम जो है वो रात को ये साढ़े ग्यारह या बारह बजे तक जो है आप councelling कर सकते हैं, अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। साथ ही हम बात करने वाले हैं आपकी cutt off की कि फर्स्ट राउंड में आपके गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज की cutt off क्या रहने वाली है, आपके कितने क्या नंबर हैं तो आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, उसको लेकर के अभी हम बात करने वाले हैं। साथ ही हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने एक बार चॉइस फिलिंग कर दी है और आप उसमें कुछ एडिट करना चाहते हैं कि ये कॉलेज हमें फिल करनी है, ये कॉलेज फिल नहीं हुई और या कॉलेज हमें ऊपर या नीचे करना है, तो उसके लिए अभी हम एडिट की भी बात करने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको अपने फ़ोन से आप एडिट कर पाएंगे अपने घर पे, तो उसकी सभी की बात करने वाले हैं। तो अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करें और teligram channel को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि इस प्रकार की जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड कराई जाती है आपको हमारे द्वारा। तो अभी जो है हम बात करने वाले हैं आपकी, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके cutt off को लेकर के। तो ये सभी स्टूडेंट जो है cutt off को लेकर के बहुत कमेंट आ रहे हैं कि सर हमें cutt off के बारे में बताइए, एक एक्चुअल cutt off जो फर्स्ट राउंड की रहने वाली है गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज की। तो अभी हम चलते हैं आपके cutt off के ऊपर। तो यहाँ पे हम आपके cutt off देख लेते हैं। सबसे पहले हम cutt off की बात कर लेते हैं कि आपको कितने क्या नंबर हैं तो आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर फर्स्ट राउंड की cutt off की अगर हम बात करें और ओल्ड गवर्नमेंट और न्यू गवर्नमेंट की अगर हम बात करें, तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या ओबीसी कैटेगरी से, एक एक्चुअल cutt off की बात कर लेते हैं जिसे एक या दो नंबर आप ऊपर नीचे करके रखें ताकि जो है आपको cutt off में कोई प्रॉब्लम ना हो। एक या दो नंबर ऊपर नीचे हो सकती है cutt off. कॉलेज के ऊपर डिपेंड करती है कि उस कॉलेज को कितने स्टूडेंट ने फिल किया है और इसकी cutt off क्या रहने वाली है, तो उसके ऊपर वो डिपेंड करती है। तो एक या दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है। तो ओबीसी, अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं या जनरल कैटेगरी से हैं, अगर आप न्यू गवर्नमेंट या ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज लेना चाहते हैं तो आपके जो है वो सेवेंटी प्लस मार्क्स होनी चाहिए। और अगर आप न्यू गवर्नमेंट कॉलेज लेना चाहते हैं तो आपको सिक्सटी एट या सिक्सटी नाइन के अराउंड भी अगर आपके मार्क्स हैं तो आपको न्यू गवर्नमेंट कॉलेज आराम से मिल जाएगा। बात कर लेते हैं आपकी जनरल ओबीसी कैटेगरी की हमने बात की, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो और एमबीसी कैटेगरी की और एससी एसटी कैटेगरी की, एससी और एसटी कैटेगरी की अगर हम बात करें कंबाइन अभी हम बात कर लेते हैं, आप ऊपर नीचे कर लीजिएगा। अभी जो है हम अगर हम बात करें एससी एसटी कैटेगरी की, तो अगर आप एससी एसटी कैटेगरी के अंदर हैं, ईडब्ल्यूएस और एमबीसी कैटेगरी की अभी हम बात करेंगे, एससी और एसटी कैटेगरी के अंदर आप हैं और आपके जो हैं वो सिक्सटी फाइव प्लस मार्क्स हैं या सिक्सटी फोर के अराउंड अगर आप हैं तो आप न्यू गवर्नमेंट कॉलेज फिल करें। और अगर आप न्यू ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज लेना चाहते हैं तो आपके जो है वो सिक्सटी एट के अराउंड मार्क्स हैं तो आपको ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज में मिल जाएगा।
फिर हम बात कर लेते हैं आपके न्यू गवर्नमेंट कॉलेज की और आपकी जो है ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से है उसकी भी अभी हम बात करेंगे। और जो ई डब्ल्यू एस और जनरल कैटेगरी के अंदर अगर आपके पैंसठ प्लस मार्क्स हैं तो फर्स्ट राउंड में आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा न्यू। अभी हम बात कर लेते हैं कि आपके जो कितने क्या नंबर हैं और आपकी कैटेगरी कौन सी है, या कमेंट बॉक्स में ज़रूर शो कीजिएगा ताकि हम आपकी हेल्प कर सकेंगे आपको कौन सी कॉलेज मिलेगी और कौन सी कॉलेज आपके मिलने के चांसेज हैं। तो अभी जो है हम बात कर लेते हैं आपके Reporting documents की और साथ ही हम प्राइवेट और टॉप गवर्नमेंट और टॉप प्राइवेट कॉलेज की भी बात करेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं आपके Reporting documents के ऊपर, क्योंकि अभी आपकी councelling कंप्लीट होने वाली है। थोड़े दिनों में आपके अलॉटमेंट लेटर भी तरफ से जो है आपके अलॉटमेंट लेटर का notification भी आपको मिल जाएगा। तो उसके बाद में आपको Reporting documents तैयार करके रखने हैं पहले से ही, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो Reporting के टाइम। तो अभी हम चलते हैं Reporting documents के ऊपर। तो फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं आपके Reporting documents के ऊपर। आप यहाँ पे देख सकते हैं सभी Reporting documents आपके सामने शो किए हुए हैं। सबसे पहले आपकी है डीडी, जिसको हम डिमांड ड्राफ्ट बोलते हैं। ये फ़ीस के रूप में आपसे ली जाती है। आपकी फ़ीस की भी, भी हम बात कर लेते हैं, आपकी फ़ीस क्या रहने वाली है। इसके बाद में हम फ़ीस की बात करेंगे कि आपकी ये डीडी कितने की बनती है, प्राइवेट कॉलेज में कितने की बनती है और गवर्नमेंट कॉलेज में कितने की बनती है, गर्ल्स और बॉयज़ की भी कितने कितने की बनती है उसके भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आपकी रहेगी डीडी, जिसको हम डिमांड ड्राफ्ट बोलते हैं। ये बैंक में आपको बनवानी होती है। जितनी आपकी फ़ीस होती है उतने रुपए की आपकी डीडी बनती है, वो आपको कॉलेज में जा कर के जमा करवानी होती है। सेकंड नंबर पे आपकी होती है जाति प्रमाण पत्र, ठीक है। ये जो है आपको आपका एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए। अगर आपका जो है councelling होने के एक साल पहले तक ज़्यादा पुराना है तो आप जो इसको रिन्यू करवा लें, या अभी तक आपने नहीं बनवाया तो आप जल्दी बनवा लें, क्योंकि इसको बनने में लगभग आपके आठ से दस दिन ख़राब हो जाएंगे, जिससे आपको ये पहले बनवा के रख लेना है ताकि Reporting के टाइम पर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं मूल निवास प्रमाण पत्र। ये जो है आपका एक ही बार बनता है, जाति के द्वारा ये एक या दो साल इसका कोई अंतर नहीं होता है, एक ही बार ये बनता है। अगर आपका बना हुआ है तो आप जो है अच्छी बात है, और अभी तक आपने ये नहीं बनवाया है तो आप जो है इसको जल्दी से बनवा लें, कि इसको इनको जो है बनवाने में थोड़ा टाइम लगता है। फिर हम बात करते हैं अलॉटमेंट लेटर। तो अलॉटमेंट लेटर आपकी अभी councelling चलने वाली है दो अक्टूबर, ठीक है। दो अक्टूबर आपकी councelling चलने वाली है। दो अक्टूबर के बाद में अगर आपकी डेट आगे नहीं बढ़ती है तो लगभग आठ या दस अक्टूबर तक आपके जो अलॉटमेंट लेटर हैं वो RUHS की तरफ से जारी कर दिए जाएंगे। तो अलॉटमेंट लेटर आप अपने पास डाउनलोड करके रख लीजिएगा। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको ट्वेल्थ क्लास में मिला होगा, माइग्रेशन सर्टिफिकेट स्कूल के द्वारा मिलता है। अभी हम तीन चीज़ें देख लेते हैं, एक तो आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट, एक ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट और एक चैरेक्टर सर्टिफिकेट। ये तीनों आपको स्कूल के द्वारा जल्द आपके ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट हुई होगी तो आपको मिला होगा। तो उसके बाद में हम देख लेते हैं आपके ट्वेल्थ की मार्कशीट। ट्वेल्थ की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, ट्वेल्थ की मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट, ये दोनों आपके पास होनी चाहिए।
और बाद में हम बात करते हैं आपका बॉन्ड सर्टिफिकेट। बॉन्ड सर्टिफिकेट का फॉर्मेट आपको हमारे teligram channel SB classes के ऊपर मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर के आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और इसके फॉर्मेट के ऊपर जो है आपका अपना नाम, अपनी पूरी डिटेल भरनी है। उसके बाद में पचास रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर ये बनता है। और इसके ऊपर जो है हैं आपकी सीसी की करेक्टर सर्टिफिकेट की हमने बात कर ली कि टीसी, सीसी और माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है आपको स्कूल के द्वारा ट्वेल्थ क्लास में मिलता है। फिर हम बात करते हैं कि फ़ोटो आईडी, फ़ोटो आईडी के रूप में आपके पास आधार कार्ड हो सकता है, वोटर कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, आप जो भी ले जाना चाहिए आप ले जा सकते हैं। और फिर हम बात करते हैं एडमिट कार्ड। जब आपने एग्ज़ाम दिया होगा तो एडमिट कार्ड आपके पास होगा, वो आप डाउनलोड करके रख लीजिएगा। अभी तक आपके पास अगर एडमिट कार्ड नहीं है तो आपके पास जो है councelling के टाइम आपके एंड में एक notification आ रहा है कि फॉर्म एक्टिविटी, इस फॉर्म एक्टिविटी के ऊपर आप जाकर के रिजल्ट, एडमिट कार्ड और अपना फॉर्म आप डाउनलोड अभी भी कर सकते हैं। RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर लिंक है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में वो बता दिया था कि आपको किस प्रकार से डाउनलोड करना है। फिर एक डॉक्यूमेंट्स आपका रह रहा है, उसके हम बात करते हैं मेडिकल सर्टिफिकेट। होता है जैसे किसी भी कॉलेज है, अगर उसका हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल के अंदर ही आपका मेडिकल सर्टिफिकेट बनता है। आप अपने खुद के द्वारा मेडिकल सर्टिफिकेट ना बनवाएं, क्योंकि सभी कॉलेजेज जो होती हैं जिनका खुद का हॉस्पिटल होता है, उस हॉस्पिटल के अंदर ही जो है आपकी नॉर्मल जांच होती है, उस नॉर्मल जांच के आधार पर आपका मेडिकल सर्टिफिकेट बनता है। तो मेडिकल सर्टिफिकेट उसी कॉलेज के अंदर आपको बनवाना है, खुद से आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा के नहीं ले जाना है। तो मेडिकल सर्टिफिकेट की हमने बात कर ली, तो सभी आपके Reporting documents तैयार हो चुके हैं। अभी तक आपने Reporting documents, एक भी आपका Reporting documents अभी तैयार नहीं है, जल्दी से आप तैयार कर लें, क्योंकि आपके अलॉटमेंट लेटर में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जल्दी ही RUHS आपके अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो अभी जो है आप अपना Reporting documents तैयार रखें ताकि आपको Reporting के टाइम कोई प्रॉब्लम ना हो। अभी हम बात कर लेते हैं आपकी फ़ीस की। तो मैंने आपको बताया था कि डीडी जो होता है आपका डिमांड ड्राफ्ट, वो कितने रुपए का बनता है, उसके भी हम बात करते हैं ताकि आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो अभी हम चलते हैं आपकी फ़ीस के ऊपर कि प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस क्या लगने वाली है, गर्ल्स और बॉयज़ में कितना क्या फ़ीस में अंतर रहता है। तो चलिए अब चलते हैं फ़ीस के ऊपर। तो फ्रेंड्स ये है आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर। फ़ीस स्ट्रक्चर के ऊपर अभी हम आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइवेट कॉलेज और गवर्नमेंट कॉलेज के अलग अलग अभी हम बात करने वाले हैं कि अगर आप गर्ल्स हैं बॉयज़ हैं तो आपकी प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस कितनी क्या लगने वाली है बीएससी नर्सिंग कोर्स में। तो प्राइवेट कॉलेज अगर आप करना चाहते हैं, प्राइवेट कॉलेज से अगर आप बीएससी नर्सिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए फ़ीस स्ट्रक्चर जो है वो लगभग आपकी पिचासी हज़ार रुपये रहने वाली है। लगभग आपका कौशल मनी और कुल मिलाकर के जो होता है वो लगभग एक लाख रुपए तक आपका हो जाता है। एक लाख रुपए तक आपकी फ़ीस लगने वाली है प्राइवेट कॉलेज के अंदर। और उसके बाद में अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस के अंदर जो अगर आप बॉयज़ हैं और ओबीसी से हैं, जनरल बॉयज़ हैं, तो आपकी लगने वाली है इक्यावन हज़ार रुपये। जनरल और ओबीसी बॉयज़ की इक्यावन हज़ार रुपये फ़ीस रहने वाली है।
फिर हम बात करते हैं एससी और एसटी, अगर आप बॉयज़ हैं तो आपकी इक्कीस हज़ार रुपये रहने वाली है। ओबीसी और जनरल बॉयज़ की इक्यावन हज़ार रुपये और एससी एसटी बॉयज़ की इक्कीस हज़ार रुपये। उसके बाद में बात करते हैं ऑल गर्ल्स की। गर्ल्स जो है वो अगर आप ओबीसी से, जनरल से, ईडब्ल्यू से, एमबीसी से, एससी से, एसटी से, अगर आप किसी भी कैटेगरी से हैं तो आप अगर आपकी फ़ीस जो है वो इक्कीस हज़ार रुपये लगने वाली है, इससे ज़्यादा आपकी फ़ीस नहीं लगेगी। और ऑल गर्ल्स की फ़ीस इक्कीस हज़ार रुपये और ओबीसी और जनरल बॉयज़ की फ़ीस इक्यावन हज़ार रुपये। तो ये हो गई आपकी फ़ीस की बात। तो ये फ़ीस जो है आपकी Reporting के टाइम में लगेगी। कुछ स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर Reporting के टाइम के बाद में जमा करवानी होती है फ़ीस या Reporting के टाइम पे ही फ़ीस जमा होती है। तो आप जैसे ही Reporting करवाने जाएंगे, अब अपने सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाएं, साथ में आप फ़ीस भी लेकर के जाएं, फ़ीस भी लेकर के जाएं, क्योंकि फ़ीस आपके Reporting के टाइम पे ही जमा होती है। तो ये आपके सभी जो हैं आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप अपने स्क्रीनशॉट लेकर रख लें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ऐसे ही जानकारी मिलती है आपको SB classes के ऊपर। तो वीडियो को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। teligram channel को अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, जल्दी से आप ज्वाइन कर लें। जैसे ही RUHS की जो councelling है उसकी डेट आगे बढ़ती है तो हम सबसे पहले आपको notification के माध्यम से बताएंगे।